आपने प्रेस के साथियों को आपके माद्यम से पूरे देश और प्रदेश वासियों को मैं राम नॉमी की बहुत बहुत बधाई और शुब कामनाई देता हूँ ऐसा तेवहार ऐसे दिन जहां से अच्छी शुरुआत होती है मुझे खुशी इस बात की के आज कॉंग्रिस पार्टी के नेथा राहूल गांदी जी और समाजवादी पार्टी की आज हम मिलकर के प्रेस कर रहे हैं पहले चरण का चुना उत्तपदेस का होने जा रहा है और जो पश्चिम से हवा चल रही है वो पूरे के पूरे उत्तपदेस और देश के माहौल को बदलने जा रही है आज गाजवाद में बैठे हैं इस बार भारती जनता पार्टी को गाजवाद से लेकर के गाजी पूर तक इंडिया गडवन्दन सफाया करने का काम करेगा आज किसान दुखी है तमाम जो वादे किये थे भारती जनता पार्टी की हर बात जूटी निकली उनके वादे जूटे ना किसान की आई दोगुनी हुई ना नौजमान को नौखी रोजगार मिला और जो सपने दिखाये थे विकास के वो भी अधूरे हैं जो इनका नैतिकता का बुलवला था वो भी तूड़ गया इलेक्टरल बौन ने इनका बेंड बजा दिया भार्तिय जनता पार्टि सभी भरष्टाचारियों का गोधाम बन गई न किवल भरष्टाचारियों को ले रहे हैं भरस्टाचारियों ने जो कमाया है उसको भी अपने साथ रखने जहां उत्तव प्रदेश देश का सबसे बड़ा प्रदेश है डेवल एंजन की सरकार में जो दावा करते रहे डेवल एंजन उनकी होर्डिंग देखिए आप के अब डबल वहां पर नहीं दिखाय देते हैं अकेले दिखाई दे रहे हैं इनके प्रत्यासी होर्डिंग से गाइब हैं और चुनाओं के बाद होर्डिंग पर जो अकेले हैं वो भी गाइब हो जाएंगे और सफाया होने जा रहा है इनका एक ही नारा है जूट बोलने का और लूटने का लूट और जूट भारती दिन्ता पार्टी की पहचान बन गई है पेपर लीक कितने हुए हैं एक दो होते तो ठीक था लेकिन दस पेपर लीक हुए और मैंने कई मौकों पर वो बात बताई कि अगर एक परिवार के हम केबल तीन सदस्टों को माल लें जिस व्यक्ति ने परिशा लिखने की तैयारी की जो परिशा नहीं दे पाया पेपर लीक के खारण और उसके मावाब को अगर हम जोड लें तो ऐसे साथ लाख नौजमान हैं साथ लाख नौजमानों का भविस अंदकार में डाल दिया और अगर साथ लाख का गुड़ा करें हम तीन से एक करोड़ असी लाख और एक करोड़ असी लाख को अगर हम डिवाइड कर दे हैं असी लोग सबाहों से तो भारती जनता पार्टी का दो लाख पच्छिस जार बोट हर लोग सबाह में कम हुआ है इसलिए एक भी बोट बठ न पाए जहां में मद्दान करना है वहीं मद्दान के दिन हमें साब्दान भी रहना है अगर हम साब्दान रहकर के मद्दान करेंगे और अपने बूत की चौकीदारी करेंगे तो भारती जनता पार्टी का सफाया होगा आने वाले चुनाओं में ये देश का चुनाओ है देश की जनता बदलाब चाती है और बदलाब की हवा पश्चिम से उत्तपदेश से चल लई है और मुझे पूरा उम्मीद है आने वाले समय में इंडिया गडवन्न और नई सरकार देश में दिखाई देगी शुक्रिया अखिलेश जी राहूल जी नमस्कार रामनों में की आप सब को देश को बहुत बहुत शुब कामना है ये चुनाओ विचारधारा का चुनाओ है एक तरफ RSS और BJP जो सम्विधान है लोकतांतरिक सिस्टम है उसको खतम करने की कोशिश कर रही है और दूसरी तरफ इंडिया गटबंदन, कॉंग्रेस पार्टी, सविधान को, लोकतांतर को डिफेंड करने की कोशिश कर रही है उसकी रक्षा कर रही है चुनाओ में दो-तीन बड़े मुद्दे हैं सबसे बड़ा बेरोजगारी, दूसरे नंबर पर महंगाई, भागीदारी मगर बीजेपी 24 घंटा डिस्ट्रैक्शन करने में लगे रहती है कभी प्रधान मंत्री समुद्दर के नीचे चले जाते हैं कभी आसमान में सी प्लेन पे चले जाते हैं मगर जो मुद्दे हैं, उनके बारे में ना प्रधान मंत्री ना बीजेपी बात करती है कुछ दिन पहले प्रधान मंत्री ने एन आए को बहुत लंबा इंटर्व्यू दिया स्क्रिप्टिड था, मगर फ्लॉप शो था प्रधान मंत्री जी ने उसमें इलेक्टरल बॉंड्स समझाने की कोशिश की प्रधान मंत्री जी कहते हैं कि इलेक्टरल बॉंड्स का सिस्टम ट्रांस्पेरिंसी के लिए लाया गया राजनेती को साफ करने के लिए लाया गया अगर ये सच है तो उस सिस्टम को सुप्रीम कौर्ट ने रद क्यों किया और दूसरी बात अगर आप ट्रांस्पेरिंसी लाना चाहते थे तो जिन लोगों ने आपको पैसा दिया बीजेपी को पैसा दिया हजारों करोर रुपे दिये उनका नाम आपने क्यों छुपाया था और जिन तारीकों पे उन्होंने आपको पैसा दिया उसको आपने क्यों छुपाया था फता लगता है हजारों करोर रुपए का कॉंट्रैक्ट किसी कंपनी को मिलता है उसके एकदम बाद वो कंपनी बीजेपी को पैसा देती है CBI की इंक्वाइरी होती है ED की इंक्वाइरी होती है किसी कंपनी पर शुरू होती है उसके 10-15 दिन बाद कमपनी करोनो रुपे बीजेपी को देती है और फिर सी बी आई की इंक्वाइरी एडी की इंक्वाइरी बंद हो जाती है सडक पे इसको एक्स्टोर्शन कहते हैं एक्स्टोर्शन कहते हैं सडक पे तो ये जो है एलेक्टरल बॉंड्स का जो स्कीम है ये दुनिया का सबसे बड़ा एक्स्टोर्शन का स्कीम है हिंदुस्तान के सारे के सारे बिजनसमेन इस बात को समझते हैं जानते हैं और प्रधान मंत्री जितनी भी सफाई देना चाहें कोई फरक नहीं पढ़ने वाला है क्योंकि पूरा देश जानता है कि प्रधान मंत्री ब्रश्टचार के चैंपियन है धन्यवाद अच्छा एक और बात आपने जहराम जी आपने कहा कि जो भी आपको questions पूछने हैं आप पूछेंगे और ये open ended press conference है पर इसमें एक और बात मुझे पहले ही दो तीन बीजेपी वाले questions पता लग जाते हैं तो वो तो guaranteed पूछे जाएंगे तो उनके लिए मैं त्यार हूँ आजकल guarantee का सवाना है राहुल पहला सवाल महिकार जी हिंदुस दी डेली से माइक दीजेगा राहुल जी स्वागत है आपका दोनों नेताओं जबकि आज परचार का पहला चरण समाप्त होने वाला है आपने मेरे मित्रों को थोड़ा सा कसरत करा दी वो दिल्ली से यहाँ हैं आपने गाजियाबाद में क्यों PC की यूपी दिल्ली छोड़के गाजियाबाद में PC हो रही है दूसरा सवाल यह है राहुल जी से की लोग तो गुजराच छोड़कर PM बनने के लिए बना रहे साते हैं आप बाइनाइट चले गए तो क्या अमेठी या राइबरेली से आपने रहेंगे तो क्या अमेठी या रा सब्सक्राइबाद का डिसिजन है जो भी मुझे ओर्डर मिलेगा मैं वो करूँगा CEC मीटिंग हमारे हमारी पार्टी में CEC मीटिंग में यह डिसिजन लिये जाते हैं बट पहला बीजेपे का क्वेस्टिन गुट क्वेस्टिन थैंक यू अमर उजाला से निशा आप छांत हो जाएए यहाँ बहुत स्वागत है मेरा सवाल आप से यह है कि यूपी में ना केवल यूपी में बलके पूरे देश में इस बार कॉंग्रेस ने अपने बहुत कम प्रतियासी 268 अभी तक सामने आये हैं और यूपी में तो 80 सीटों के 17 सीट हैं ऐसा क्यों क्या ऐसा मान के चल रही है कि कॉंग्रेस की आप कमजोर चल रहे हैं या यूपी में कमजोर है कॉंग्रेस इसलिए सपा या आपके गटबंदन बाकि सहयोगी पार्टी सीट नहीं देना चाहरे हैं नहीं हमने डिसिजन लिया है कि इंडिया गटबंदन चुनाव लड़ेगा और हमने सीट शेरिंग की है और open minded तरीके से दिल खोल के हमने सीट शेरिंग की है हम चाहते हैं कि थोड़ी सी हम flexibility दिखाएं और open minded तरीके से हम चुनाव लड़ें इसलिए हमने space अपने partners को दिये है तो इसका कोई कमजोरी का मतलब नहीं है पीटिया से अनवर राहुल जी मेरा सवाल आप से है कि पिछले बार जो आप दोनों लोगों का गटबंधन था वो सफल नहीं हो सका उत्तर प्रदेश में एक बार फिर आप लोग साथ आये हैं और प्रधान मंत्री ने पिछली दिनों कहा कि ये दो लड़कों की flop film है जो इ आगे आप क्या उमीद कर रहा हैं इस गटबंधन से उत्तर प्रदेश में कितनी सभलता मिलेगी और कितनी सीटों की उमीद है इस बार आप लोगों कि देखिए मैं सीट का प्रेडिक्शन तो नहीं करता हूं जेनरल बात कह सकता हूं कि 12 दिन पहले कि 180 से 180 तक जाएंगे अ हर स्टेट में हमें रिपर्ट मिलरी है कि हमारा चुनाव इंप्रूब कर रहा है और अंडरकरंट है जहां तक गटबंधन की बात है UP गटबंधन की बात है बड़ा पारफुल गटबंदन है और बहुत अच्छा परफोरमंस होगा हमारा उत्तर परदेश में कि देनीं जारेंटस से अदिती तुर्पाटी। आक दोनों कA BAJFrしeleri कै अधिरेशême प्रवलों के लिए आपकी धोनों की की अधिक्या रहन नहीं os तर्परदेश में अलगी का आपकी क्या रण्य के अधिरेश lore पर यॉत्र फल जो अपना हमारा foundation बता देता हूँ और वो ही ideas हम उत्तरप्रदेश में भी चलाएंगे देखिए पिछले दस सालों में नरेंद्र मोदी जी ने नोट बंदी करके गलट GST लागू करके और जो बड़े बड़े अरब पती हैं अदानी जी हैं उनका पूरा सपोर्ट करके जो रोजगार पैदा करने का सिस्टम था उसको उसको उन्होंने कम कर दिया है तो सबसे पहला काम जो रोजगार हिंदुस्तान के युवाओं को मिलना चाहिए उसको एक बार फिर स्टेंथन करने का है उसके लिए हमने अपने मैनेफेस्टों में दो तीन आइडियाज दिये हैं एक आइडिया रेवलूशनरी आइडिया है राइट टू अप्रेंटिशिप तो जो अमीर घर के बच्चे होते हैं वो अप्रेंटिशिप करते हैं ट्रेनिंग मिलती है पेड ट्रेनिंग होती है तो हमने डिसाइड किया है कि हिंदुस्तान के उत्तर प्रदेश के सब ग्रैजुएट्स को डिप्रोमा होल्डर्स को हम अप्रेंटिशिप का अधिकार देंगे जो भी अप्रेंटिशिप करना चाहेगा उसको प्राइविट सेक्टर में पब्लिक सेक्टर में सरकार में अधिकार मिलेगा अप्रेंटिशिप का अधिकार मिलेगा ट्रेनिंग होगी और एक लाक रुपए साल का 8500 रुपए महीने का उस युवा के बैंक अकाउंट में हम डालेंगे और ये कुरोणों युवाओं के लिए हम अधिकार दे रहे हैं इससे एक ट्रेंड मैन पाउर त्यार होगा प्राइविट कंपनीज को भी इसका फाइदा होगा, सरकार को भी इसका फाइदा होगा और एक प्रकार से युवाओं के लिए ये एक जॉब मार्केट में एंट्री का सिस्टम हो जाएगा दूसरी चीज तीन लाक सर्कारी रोजगार हैं जो नरेंदर मोधी भर नहीं रहे हैं वो वेकट्सीज हम युवाओं को देने जा रहे हैं पेपर लीक के बात हुई है उसके लिए हमने एक हम कानून बनाएंगे उसको हम खत्म कर देंगे तो ये बात हुई युवाओं की एक और हमारा आइडिया करांतिकारी आइडिया और ये उत्तर प्रदेश की महिलाओं को बहुत फाइदा में लगा इससे हर गरीब परिवार की हम लिस्ट बनाएंगे और हर परिवार हर गरीब परिवार में से हम एक महिला को चुनेंगे और उसके बैंक अकाउंट में महीने के 8500 रुपे साल के एक लाक रुपे सरकार हर महीने बैंक अकाउंट में डालने जा रही है किसानों की बात किसान सिर्फ दो चीज़े मंग रहा है नरेंदर मोदी से दस साल मंगा हमें सही दाम दिलवा दीजिए और जैसे आपने 16 लाग करोड रुपै मतलब 24 साल का मनरेगा आपने अदानी जैसे लोगों का माफ किया वैसा ही आप हमारा भी माफ करतीजे और नरेंदर मोदी मना करते हैं उन पर फाइरिंग करवा देते हैं उनको डरा देते हैं तो हमने लीगल MSP की करने ने ले लिया है हिंदुस्तान में पहली बार लीगली गैरंटीड MSP होगी और हम उनका किसानों का कर्जा माफ करने जा रहे है यही मेन मुद्धे हैं चुनाओ में बीजेपी का मैनेफेस्टो देखेंगे तो उसका जो फाउंडेशन है दो चीजे हैं एक की वो शायद दस पंदरा साल बाद ओलिम्पिक गेम्स इंडिया लाएंगे और दूसरा एक या दो व्यक्तियों को वो चान्द पर पहुचा देंगे तो यह बेसिकली चुनाओ चल रहा है शुक्रिया राहुल जी अगले तीन चार सवाल आप कृप्या अखिलेश जी से पूछेगा एनाई से शालिनी पहला सवाल राहुल जी से है अखिलेश जी से पूछेगा प्रिप्या लगा दिया इसलिए अब आप से पूछेगा डोनों से पूछूंगी सर्थ पहला सवाल राहुल जी से है जैसे कि प्यम ने कहा है कि मैं बेश बचा रहा हूं लेकिन इंडिया ऐलाइंस जो है वो परिवार बचा रहा है इस पर क्या कहेंगे सर्थ और जो दूसरा सवाल जो सवाल है मेरा वो यह है जादूगर कहा है उन्होंने राहुल जी को और उन्होंने कहा है यह नहीं कुछ आप इंट्रिव्यू दिया उसमें बोला कि ऐसा कौन सा जादू है कि एक जटके में गरीबी मिटा सकते है मैं जानना चाता हूँ ऐसा कौन सा जादू है कि एक जटके में गरीबी मिटाई जा सकती है तो यह मेरा सवाल दोनों से है ने दोनों से है मैं धन्यवाद देता हूँ आप लोगोंने सवाल पूछे हाला कि कुछ सवाल आपने राहुल जी से पूछे थे एंडिये को पीडिये हराएगा एंडिये को पीडिये हराने जा रहा है एंडिये को पीडिये हराने जा रहा है और जहां तक सवाल परिवारबाद की बात है आज नवरात है आज शुब दिन है भारतिय जनता पार्टी के लोग संकल्प लें कि ना किसी परिवार वाले को ठिकेट देंगे और ना किसी परिवार वाले से बोट मांगेंगे और गाज़ेबाद में कारकम इसलिए किया है क्योंकि हम दोनों लोगों ने संकल्प लिया है वो तो इंडिया गडवन्दन का नाम भी ठीक से नहीं ले पाते है आई एन डिया ये तो इंडिया होता है इंडी कब से हो गया यहां से सफाया होगा गाजीपूर तक जो चौदे में आए थे वो चौविस में चले जाएंगे और यूपी वाले स्वागत भी अच्छा करते हैं और इस बार तो ढोल नगारा और सब कुछ की तैयारी है इस बार बिदाई भी बहुत शांदार होने जा रही है और टाइमस नाव भारत रंजीता अखिलेश जी से आपने आपने जो गरीबी को एक जटके में मिटाने की बात की देखिए ये कोई नहीं कह रहा है कि गरीबी को एक जटके में मिटाए जाएगा हम ये कह रहे हैं कि गरीबी को गहरी चोट पहुचाई जा सकती है और तरीके मैंने आपको बताए है नरेंद्र मोदी जी ने पूरा का पूरा फोकस 22 लोगों पे किया है 22-25 लोगों पे किया है आज की सचाई है कि 22 लोगों के पास उतना धन है जितना 70 करोड़ लोगों के पास है गरीबी का ये भी कारण है कि नरेंद्र मोदी जी ने सारा का सारा धन कॉंसेंट्रेट कर दिया है 20-25 लोगों को पकड़ा दिया है मैं जाती जंगर्ना की बात कर रहा हूँ और मैंने ये बात बुकपार उठाई है भागीदारी की बात होती है हिंदुस्तान के किसी भी इंस्टिटूशन में आपको ना पिछले वर के लोग मिलेंगे ना दलित मिलेंगे ना आदिवासी मिलेंगे ना गरीब जनरल कास्ट के लोग मिलेंगे मैंने मीडिया के बारे में बात उठाई मीडिया में आपको बड़े-बड़े आंकर्स दिखते हैं आपको मीडिया की कंपनीज के मालिक की लिस्ट निकालिए आपको दिख जाएगा कि उधर ना एक पिछला मिलेगा ना एक दलित मिलेगा ना एक आदिवासी मिलेगा तो हम करान्ति कारी काम करने जा रहे हैं जाती जनगरना गरीब महलाओं को एक लाक रुपए युवाओं को अप्रेंटिशिप का कानून अप्रेंटिशिप का अधिकार उनके बैंक अकाउंट में एक लाक रुपए, किसानों को MSP, तो ये सब गरीबों को पैसे देने के तरीके हैं, नरेंदर मोधी जी ने पिछले दस साल में गरीबों को कुछ नहीं दिया, तो ये हम करने जा रहे हैं, है, हाँ रंजीतर, अक्लेज जी से हैं, राहुल जी ने अभी जितनी भी चीजे की पहले, जितनी भी चीजे कही आव वो तमाम चीजे कॉंगरेस के घोशना पत्र में है, क्या इंडिया गडबंधन का अपना कोई साजा जो है वो मैनिफेस्टो होगा, अखलेज जी क्या जो सपा की भी है या सपा कुछ अलग भी घोशनाय कर रही है चुना में इंडिया गठबंदन नई उमीद है और जैसा कि राउल जी ने कहा कि उनके मैनिफेस्टों में बहुत सारी चीजें हैं जिससे गरीबी दूर की जा सकती है उसी से जोड़कर के मैं ये कहना चाहता हूं कि जिस समय हमारा देश का किसान खुशाल हो जाएगा जिस दिन देश के किसान को अपनी लावकारी मूल मिलने लगेगा फसल का और मैं समस्ता हूं जितने भी राजनेतिक दल हैं और खासकर जो इंडिया गडवदन के साथ ही हैं वो ये बात कह रहे हैं कि हम MSP की गारंटी दे जिस दिन भारस सरकार किसानों की आए बढ़ा देगी गरीबी दूर होना शुरू हो जाएगी और मैं कई मौकों पर कह रहा हूं कि जाती जड़ना भी एक हमारा मुद्दा है बिना समाजिक नयाय के बिना जाती की गैर बराबरी खतम किये हुए हम अपने समाज को आगे नह बढ़ा सकते और जैसा राउल जी ने कहा कि खुशाली के लिए जाती जड़ना जरूरी है तो जाती जड़ना समाजिक नयाय और पीड़े की लड़ाई को लेकर के हम चलेंगे उससे गरीबी भी दूर होगी और मान सम्मान भी मिलेगा अविकरांत और देखिए ये जो हमार manifesto है ये जरूर Congress Party का manifesto है मगर इसमें जो ideas है वो India गटभंदन उनकी ideology के ideas है और अगर समाजवादी पार्टी का कोई suggestion हो या किसी और भी India गटभंदन की party का suggestion हो उसको हम सब on board करेंगे तो हमारा हमारा मतलब jointly काम होता है हम बातचीत करके कंसल्ट करके काम करते हैं और फ्लेक्सिबिलिटी दिखाते हैं और हम लोग G20 की तरह नहीं है केवल दो का चलता हो बागी सब जीरो हो अकले जी समझने में वक्त लगेगा अकले जी G20 अकले जी एक मिनिट एक मिनिट एक मिनिट इक को बलाया है अकलेश जी राहूल जी आप दोनों लोग अकलेश जी अकलेश जी राहूल जी आप दोनों लोग 2017 में साथ आए थे दोनों ने लखनव में प्रेस कॉंफरेंस भी की थी लेकिन 19 और 22 में आप दोनों अलग-अलग हो गए, 24 में फिर सात आए है आखिर मोगेन्ट क्या था जब दोनों के दिल में आया हमे वे हमे साथ आना हो चाहिए जरूरी है 7 साल बाद दोनों के दिल में कभ यह मोगेन्ट आया कि है sta मोगें क्यों बताना हम साथ आ गए और साथ आ गए साथ आगे यही मोमेंट है साथियों अभी अभी दोनों नेताओं को जाना है उसके पहले उसके पहले हमारा गटबंदन का एक गीत है वो जारी किया जाएगा और हमारे चार उमीदवार जो है वो राहुल जी और अकिलेश जी से एक फोटो की ज़ाएंगे पहले गीत सुनियेगा गीत देखिएगा प्रेस कान्फिरंस समाव हुआ है और गटबंधन है गटबंधन है यह इंदिया का गटबंधन है गटबंधन है गटबंधन है परवेश की खातिल राहुल और अखलेश की खाति तमीधान बचाना है तो उद्ध करो इस देश की खाति उद्ध करा इस देश की खाति उमीद किसा नोकीन से मजदूरों की आश यही है तेश बचलना है इनको ही पहना गाद शवास यही है जंगन की आवास यही है दिली में प्रामेश की खाति राहुल और अखलेश की खाति उद्ध करो इस देश की खाति उद्ध करो इस देश की खाति करा हुल आखे इसकी लापी सोन बचाएं लोक तंत्र को अब को इन ही से आशा है सक पूछो तो इनका जीवन समाज माद की परिभाजा है अब भारत का नारा यही है दिली में प्रवेश की खाति राहुल और अखिलेश की खाति बोट करो इस देश की खाति गठ बंधन है गठ बंधन है ये इंडिया का गठ बंधन है गठ बंधन है ये इंडिया का गठ बंधन है मेता जी के लाल तुम ही हो पार देश का मान तुम ही हो गठ बंधन का गठ बंधन है गठ बंधन का सम्मान तुम ही हो अब धर्म युद्ध को लड़ना है तो दिली में प्रवेश की खाति राहुल अर अकलेश की खाति उट करो इस देश की खाति गठ बंधन है गठ बंधन है ये इंडिया का गठ बंधन है इंडिया का गठ बंधन है इंडिया का गठ बंधन है सात्यों अभी हमारे विद्वार है डॉली शर्मा गाजियाबाद से अमरपाल शर्मा जी बागपत से महेंद्रन आगर गौतम बुद्नगर से और शिवराम वालमी की जी बुलन शहर से रुप्या मंच पर आईए और राहूल जी और अकिले जी के साथ कोटो किम जाएंगे